एक कहावत है कि किर्केट के दुनिया में रिकॉर्ड बनते ही हैं तूटने के लिए कभी कोई खिलारी सबसे ज़ादा छक्का लगाने का रिकॉर्ड बनाता है तो कभी कोई सबसे कम गेंद पर अर्दशतक और शतक ठोक कर इतिहास रज देता है खासकर किर्केट के दुनिया में जब से T20 और T10 जैसे फॉर्मिट आए हैं तब से तो ऐसा लगता है जैसे हर रोज रिकॉर्ड बनते हैं और तूटते हैं इस विडियो में हम रिकॉर्ड की बात इसलिए कर रहे हैं क्योंकि एक युवा भारतिये खिलाडी ने जो किर्केट के दुनिया में रिकॉर्ड बनाया है वो इतिहास बन गया है जिसे तोड़ पाना नामुम्किन जैसा है और अगर ये तूटता है तो किसी चमतकार से कम भी नहीं होगा तो चलिए उस रिकॉर्ड के बारे में अब बता देते हैं दरसल भारतिये कर्केटर रितुराज गयकवार ने विजय हजारे ट्रॉफी के क्वाटर फाइनल में एक ही ओवर में साथ छक्के लगाने का रिकॉर्ड अपने नाम कर दिया है अभी तक इंटरनेशनल क्रिकेट में छे बॉल पर छे छक्का लगाने वाले खिलाडियों का नाम आपने सुना होगा लेकिन भारत के इस खिलाडी ने एक ओवर में साथ छक्का लगा दिया मतलब एक नो बॉल पर भी उन्होंने गेंद को सीधे बॉंडरी लाइन के बाहर पहुचा दिया इस तरह से गयकवार में एक ओवर में साथ छक्का लगाते हुए 43 रन बनाकर वर्ल रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया ऐसा कारणामा उन्होंने उत्तर परदेश के खिलाफ मैच में शिवा सिंग के ओवर में किया है हलाकि आपको ये जानकर हैरानी होगी कि 43 रन बनाने के बावजूद या ओवर किरकेट इतिहास का सबसे महंगा ओवर नहीं है दरसल किरकेट के इतिहास में सबसे महंगा ओवर डालने का रिकॉर्ड न्यूजिलेंड के लिए 4 टिस्ट मैच खिलने वाले पुर्व खिलाडी बॉर्ट विंस के नाम दर्द है जबकि एक ओवर में सबसे ज़ादा रन बनाने का वर्ल्ड रिकॉर्ड भी न्यूजिलेंड के ही खिलाडी ली जर्मन के नाम दर्द है 90 के दशक में एक प्रथम स्रेडी मैच के दौरान वेलिंग्टन के खिलाडी बॉर्ट विंस ने कैटरबरी के खिलाफ मैच में एक ओवर में कुल 77 रन लुटा दिये थे इस दौरान उन्होंने 22 गेंदे डाली थी उस ओवर में ली जर्मन ने अकेले 70 रन ठोक दिये थे दौरान दोनों खिलाडी गलती कर बैठेंगे और अपना विकेट दे देंगे लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ और एक अलग ही रिकॉर्ड बन गया उन्होंने ओवर में कुल 8 छक्के और 5 चोके लगाए जबकि फोर्ड ने भी 2 गेंदों में 5 रन बनाए तो इस तरह से किरकेट के इतिहास में अब तक का सबसे महंगा ओवर साबित हुआ है वैसे आपको क्या लगता है क्या ये रिकॉर्ड कभी तूट सकता है अपनी राय हमें कमेंट करके जरूर दीजिए